नमस्कार दोस्तों, Health Healing and Homeopathy के इस नए वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे macular degeneration, age related macular degeneration of the eyes. ये एक आंखों का प्रॉब्लम है, बहुत सारे पेशेंट इनमें पीड़ित होते हैं। डायरेक्ट कोई treatment अवेलेबल नहीं है, इसको कंट्रोल किया जा सकता है अच्छी तरह से। और ये क्या है, ये Symptoms, इसके लक्षण उसके क्या, क्या होते हैं, किन लोगों को ये ज़्यादा होता है और कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं, फूड का, डाइट का इसमें क्या रोल है, और जो मैं Homeopathy डॉक्टर हूँ, क्या Homeopathy इसमें कोई हेल्प कर सकता है कि नहीं कर सकता है, इसको हम लोग पूरा जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप खुद इस बीमारी के पेशेंट हैं या दूसरा आपका नियरेस्ट कोई इस बीमारी का पेशेंट है, उसको भी वीडियो दिखाइएगा। पूरा जो चीज़ है इसको आपको समझना है। अगर पूरा वीडियो को अंत तक देखिएगा तो स्टेप बाय स्टेप जब समझते जाइएगा कि हर पॉइंट को आपको बारीकी से अगर समझ आ जाए तो इस बीमारी से फाइट करना आपके लिए, आपके नियरेस्ट डियरेस्ट के लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को लेंदी ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, एज रिलेटेड Macular Degeneration, सबसे पहले आप जो इसको AMD बोला जाता है, सबसे पहले आप डिजेनरेशन जो टर्म है इसको पकड़ के चलिए। What is degeneration? बहुत ज़्यादा साइंटिफिक लेक्चर्स में ना जाते हुए मैं आपको अगर कॉमन मैन के लैंग्वेज में समझाने का कोशिश करूं तो एक चीज़ आपको समझना है कि जब हम छोटे रहते हैं तब से लेके जब तक हम लोग बढ़ते जा रहे हैं, मतलब जब तक हम लोगों के शरीर में नया सेल जो है, नया टिश्यू जो है, इसका जो बढ़ना, इसका जो नया जन्म होने का रेट हाई रहता है, तब तक हम लोगों का ग्रोथ रहता है। इसको हम लोग बोलते हैं रीजेनरेटिव फेज ऑफ लाइफ। ये लगभग आर्बिटरी साइंटिफिकली एस्टेब्लिश्ड है कि 23 एज तक होता है, मतलब लंबा होना, चौड़ा होना, ये सब नेचुरली हाई मस्कुलर होना, ये सब ओबेसिटी नहीं, नेचुरली हाई मस्कुलर होना, ये सब ग्रोथ हम लोगों का 23 एज तक होता रहता है। किसी का 21 तक भी हो सकता है, किसी का 24 तक हो सकता है, लेकिन एवरेज ह्यूमन के लिए 23 माना जाता है। अभी इसके बाद क्या होता है, इसके बाद क्या नया सेल प्रोलिफरेशन होना बंद हो जाता है शरीर में, नया जो हम लोगों का कोई भी रिपेयर टिश्यू डैमेज हो जाने पर, कोई भी बीमारी हो जाने पर उसका Healing, रिपेयर एंड रीजनरेशन बंद हो जाता है? नहीं, उसके बाद भी हो जाता है, होता है। लेकिन 23 आर्बिटरी एज के बाद जो होता है वो है हम लोगों का जो डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर है वो बॉडी में फास्ट हो जाता है रेदर देन रीजेनरेशन। मतलब नया जो बढ़ना, नया जो Healing अप होना, रिपेयर होना जितना फास्ट हो रहा है उससे फास्ट आपका डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर स्टार्ट हो जाता है।
इसको हम लोग regeneration and degeneration theory of life हम लोग बोलते हैं in respect of growth and life span and ageing process. इसी को हम लोग एजिंग प्रोसेस बोलते हैं कि 23 के बाद साइंटिफिकली आप बूढ़ा होना स्टार्ट कर देते हैं। ये जितना आप स्लो कर सके उतना आपका एजिंग प्रोसेस स्लो होगा। आप जो भी कीजिए, योगा से होता है, प्राणायाम से होता है, मेडिटेशन से होता है, एक्टिव स्पोर्ट्स से होता है, स्ट्रेस फ्री लाइफ से होता है, good diet, complete vegan diet से और भी ज़्यादा फास्ट होता है। बहुत सारे ऐसे थ्योरीज है, उसके लिए अलग में हम लोग बात करेंगे। ये डिजेनरेशन होता है, मतलब जहां पे भी डिजेनरेटिव डिसऑर्डर्स होता है शरीर में, जैसे आर्थराइटिस हुआ, डायबिटीज हुआ, ओबेसिटी हुआ, ये जो डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर्स है कोई भी टाइप के, इनमें कुछ अगर एज रिलेटेड हुआ तो आपको ये पकड़ लेना है कि इस बीमारी में वायरस, फंगस, इंजुरी वगैरह कोई भी इम्यूनिटी का उतना ज़्यादा रोल नहीं है। ये एक डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर है जो एज के हिसाब से आपको कभी भी हो सकता है। इसीलिए हम लोग देखते हैं AMD, age related macular degeneration जो होता है 50 प्लस के पेशेंट्स को ज़्यादा होता है। अगर आप पहले से ओबेस है, ओबेसिटी, हाई सैचुरेटेड फैट मतलब जो बैड फैट है, जैसे ट्रांस फैट है, oily food, street food, fast food से आता है, जो भी रेड मीट लेते हैं इनमें जो फैट होता है, ऐसा फैट्स अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर ज़्यादा होता है। स्मोकिंग, अल्कोहल अगर आप ज़्यादा करते हैं तो डिजेनरेटिव कोई भी डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर ज़्यादा होता है। amd भी जल्दी होता है। Obesity, hypertension and diabetes and dyslipidemia, ये जो है सेडेंटरी लाइफ, ये भी डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर को फास्ट करता है। तो ये जो जो फैक्टर किसी भी डिजेनरेटिव लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स में है, यहाँ पे भी है। क्या लक्षण होते हैं पेशेंट का, पेशेंट को क्या प्रॉब्लम होता है पेशेंट का स्पेसिफिकली अगर हम बोला बोलना जाए तो होता है ब्लारी, मतलब धुंधला दिखता है, ब्लारी विजन और फुजी विजन इसको बोला जाता है। Difficulty in recognise recognising familiar face, मतलब जो चेहरे को हम लोग हर रोज देखते हैं उसको भी रिकॉग्नाइज करना, पहचान में लेना कि हाँ ये तो मेरा ही स्टाफ है, ये तो मेरा ही बेटा है, ये तो मेरा ही अंकल है, ये तो मेरा ही पड़ोसी है, इसको रिकॉग्नाइज करना में भूल होना। Straight line appears, heavy straight line appears, तो एक स्ट्रेट लाइन आंखों के सामने जब भी हम देख रहे हैं एक स्ट्रेट लाइन ऐसे दिखेगा, कभी दिखेगा कभी नहीं दिखेगा। डार्क एम्प्टी एरिया और blind spot appear in the centre of vision, जहां पे आप देख रहे हैं वहां पे एक ब्लाइंड स्पॉट, एक डार्क एम्प्टी एरिया दिखना।
Patient loses central vision, loses fine details but peripheral vision normal. मतलब एक घड़ी को आप देख रहे हैं, उसमें सेंट्रली जो कांटा है, घंटा का और मिनट का जो कांटा है वो आपको दिख नहीं रहा है। पेरिफेरली जहां पे 12, 9, 6 और तीन लिखा है ये आपको दिख रहा है। पेरिफेरल विजन आपका अच्छा है, सेंट्रल विजन आपका लॉस हो रहा है। ऐसे केसेस में आप जरूर पहले आंखों को एक बार ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से जरूर चेक कराइए। अगर आपका diagnosis कॉन्फर्म हो जाता है कि आपको एज रिलेटेड Macular Degeneration, कुछ एंजियोग्राम वगैरह आंखों का, कुछ सीटी स्कैन कहीं पे एमआरआई वगैरह करके इसको diagnosis कॉन्फर्म किया जाता है। Diagnosis कॉन्फर्म होने के बाद अभी आपको पता चल गया है कि आपको Macular Degeneration या एज रिलेटेड Macular Degeneration हो रहा है, इसको आप कैसे ठीक करें, अब इसके बारे में आपको सोचना है। सबसे कॉमनेस्ट होता है ड्राई amd, मतलब 80% पेशेंट को ड्राई टाइप का amd होता है, जहां पे ड्रूसेन प्रोटीन बोल के एक प्रोटीन को फाइंड आउट किया जाता है। यही प्रोटीन एक एंड रिजल्ट, एक डिजेनरेटिव प्रोसेस का होता है, इसके लिए ही ये प्रॉब्लम होता है। मैक्यूला गेट थिनर, आंखों का जो मैक्यूला पार्ट है वो थिनर हो जाता है। वेट amd जो है उसमें लेस कॉमन है, इसमें नियोवास्कुलराइजेशन होता है, नया ब्लड वेसल्स आ जाता है, जैसे डायबिटिक रेटिनोपैथी में आता है। तो डायबिटीज में वेट amd कभी-कभी देखा जाता है, वरना ड्राई amd ज़्यादा होता है, डायबिटिक हो या नॉन डायबिटिक हो। इसका treatment क्या है? सबसे फास्ट जो बेसिक आपको करना ही करना है, जिसका भी Macular Degeneration है, अगर आप Macular Degeneration के पेशेंट है, दो साल, चार साल, दस साल पुराना, छः दो महीना पुराना, कोई भी treatment चल रहा है या treatment नहीं चल रहा है, कोई भी पैथी का मेडिसिन खाना है, आपको बेसिक ए बी सी डी के जैसा ये दिमाग में रट रटाया है कि मुझको लाइफस्टाइल चेंज करना ही करना है, वरना फ्यूचर में कोई डॉक्टर, कोई पैथी, कोई मेडिसिन मुझको मेरा ये प्रॉब्लम, मेरा आंखों का परमानेंट डैमेज रोक नहीं सकेगा। इसीलिए you have to lose weight, you have to quit smoking and drinking, active lifestyle, exercise, ये सब आपको करना है। सबसे ध्यान देना है डाइट में, जहां पे vitamin E and vitamin C rich foods आपको बहुत ज़्यादा लेना है। कौन से चीज़ से vitamin C and vitamin E आपको ज़्यादा मिलेगा, ये नेट में इजीली आप सर्च कर सकते हैं। Green leafy vegetables, dark green leafy vegetables, yellow fruits and vegetables, juicy fruits and vitamin C enrich juicy fruits, ये जो होता है ये सब आपको बहुत ज़्यादा लेना है। इसके लिए डाइट आपको, अगर आप वेगन डाइट फॉलो कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, मतलब मिल्क, मछली, अंडा और एग छोड़ के, मतलब मीट, फिश और एग या मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट, ये सबको छोड़ के वेगन डाइट आप यूज़ करते हैं तो आप बहुत ही जल्दी Macular Degeneration को रोक सकेंगे। कोई भी डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर को कोई भी डॉक्टर, कोई भी पैथी अगर डिमांड करे कि ये मैं क्योर कर दूंगा तो it is not possible. Degenerating procedure को हम लोग स्लो कर सकते हैं, रोक सकते हैं सालों के लिए, इसी को लगभग क्योर पकड़ सकते हैं, लेकिन क्योर यहाँ पे नहीं होता है। हम लोग का जो भी डॉक्टर आपका treatment करे, हर treatment का मोटो यही रहता है कि पेशेंट को हम लोग कॉम्प्लिकेशंस के बिना, साइड इफेक्ट्स के बिना कितना दिन तक अच्छा रख सकते हैं। तो हम लोग जो अभी Homeopathy के बारे में डिस्कस करेंगे, Homeopathy में कोई भी डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर्स हो, जैसे आर्थराइटिस हुआ या आपका कोई भी ऐसा जैसे फैटी लीवर वगैरह हुआ, इंसुलिन रेजिस्टेंसी से डेवलप करने वाले जो भी डिजीजेज हैं इंक्लूडिंग डायबिटीज़ हुआ, ये सब ऑल आर डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर्स। हर डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर को हम लोग बहुत अच्छा सक्सेसफुली रोक देते हैं, कंट्रोल करते हैं और हाँ, हम लोगों का मेडिसिन का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और जो भी उस बीमारी के लिए पेशेंट को कॉम्प्लिकेशंस फ्यूचर में होने वाला है उसको हम लोग लगभग बहुत हद तक मिनिमाइज कर देते हैं और लाइफ एक्सपेक्टेंसी, पेनलेस लाइफ हम लोग बहुत देर तक रख सकते हैं पेशेंट का। ये एक Homeopathy का खासियत है। यहाँ पे मैं दो मेडिसिन आपसे डिस्कस करूंगा। अगर आपको अल्कोहलिज्म का हैबिट है, बहुत ज़्यादा अल्कोहल का हैबिट है और <clears throat> उसके साथ कुछ लक्षण आपको दिमाग में रखना पड़ेगा। अगर ये लक्षण आपका मिल जाए तो आप कुछ हद तक कुछ दिन ये मेडिसिन यूज कर सकते हैं। तो कार्बोनियम सल्फ्यूरिकम, कार्बोनियम सल्फ्यूरिकम सल्फ्यूरिकम जो है मेडिसिन, इसका आपका पेशेंट अल्कोहलिज्म का हिस्ट्री रहता है, चिली पेशेंट, ठंडा उसको बहुत जल्दी लग जाता है, धीरे धीरे ग्रेजुअल वेट लॉस पेशेंट का हो रहा है, रूमेटिक प्रॉब्लम पेशेंट का है, यहाँ पे दर्द वहाँ पे दर्द, आर्थराइटिस, जॉइंट्स में सूजन पेशेंट का लगा रहता है, इंपोटेंसी पेशेंट का हो सकता है। ये सब अगर लक्षण मिल जाता है विथ amd का प्रॉब्लम तो आप जरूर कार्बोनियम सल्फ्यूरिकम मेडिसिन आप ले सकते हैं। पेशेंट का विजन का प्रॉब्लम यहाँ पे जो होता है उसका जो Symptoms है, क्लाउडी विजन होता है, सेंट्रल स्कोटोमा होता है, for red and green light, not for white light होता है। ब्रेकफास्ट के बाद, बाथिंग के बाद, डैम्पनेस के टाइम पेशेंट का प्रॉब्लम बढ़ जाता है, वेट गेटिंग में पेशेंट का प्रॉब्लम बढ़ जाता है, ओपन एयर में पेशेंट का विजन अच्छा रहता है। घर से निकलते ही डॉक्टर साहब मुझको अच्छा लगना दिखना स्टार्ट हो जाता है। जब भी मैं घर में रहता हूँ, जब भी नियरेस्ट चीज़ों को देखता हूँ तब मेरा प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। ये कार्बोनियम सल्फ्यूरिकम का लक्षण है। इसको आप थर्टी पोटेंसी में एक चम्मच पानी में दिन में दो चार बार करके, दो बूंद करके दिन में चार बार लीजिए, लगातार दस पंद्रह दिन लेते रहिए। अगर आपका विजन का इंप्रूव हुआ तो आप बीच बीच में पंद्रह दिन गैप दे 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 के सात दिन सात दिन करके ऐसे ही करके ही ले सकते। एक चम्मच पानी में दो बूंद डाल के दिन में चार बार, अच्छा कोई विल्मर स्वाब इंडिया या एस बी एल या आर एस भार्गवा या बी जैन, ऐसा कोई वैक्सीन, ऐसा कोई कंपनी का आप पोटेंसी खरीदिएगा। Thirty M L seal file online में भी अवेलेबल है, फार्मेसी Homeopathy फार्मेसी में भी अवेलेबल है। और ये अगर आपका इंप्रूवमेंट हुआ तो आपका ये मेडिसिन आप रेगुलर मत लीजिएगा, लगातार महीनों तक मत लीजिएगा। पंद्रह दिन लिया, फिर पंद्रह दिन का गैप दिया, फिर सात दिन लिया, फिर पंद्रह दिन का गैप दिया, फिर सात दिन लिया, ऐसा करके आप ले सकते हैं। दूसरा जो मेडिसिन होता है वो है हम लोगों का Macular Degeneration के लिए जेल्सीमियम। जेल्सीमियम हम लोग काफ़ी हद तक यूज़ करते हैं। पेशेंट यहाँ पे dizziness, drowsiness and dullness patient होता है, मतलब पेशेंट को बहुत हर टाइम एक वीकनेस लगा रहेगा, पेशेंट ड्राउजी थोड़ा रहेगा, चुपचाप रहेगा, पेशेंट में एक डलनेस काम करेगा, मेंटल कोई भी लेबर, मेंटल कोई भी टॉक, मेंटल कोई भी लिखना, ये पेशेंट का प्रॉब्लमेटिक होगा। नर्वस टाइप का पेशेंट होगा, नर्वस एंजाइटी, नर्वस डर पेशेंट का बना रहेगा। तो ऐसे अगर आप पेशेंट है उसके साथ आपका Macular Degeneration हुआ है तो आप जेल्सीमियम ले सकते हैं। एक चम्मच पानी में दो बूंद डाल के अच्छा कोई कंपनी का पोटेंसी दिन में चार बार आप लीजिए, लगातार पंद्रह दिन लीजिए, इंप्रूवमेंट हुआ तो पंद्रह दिन के लिए बंद कर दीजिए, फिर सात दिन लीजिए, फिर पंद्रह दिन बंद कर दीजिए, फिर सात दिन लीजिए, फिर पंद्रह दिन बंद कर दीजिए, ऐसे करके आप ले सकते हैं जो अगर आपका कॉन्टिन्यूअस इंप्रूवमेंट होता है। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर, Macular Degeneration या कोई भी डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर का, इसका मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसका कोई भी क्योर टाइप का टर्म इसमें यूज नहीं कर सकता, क्योर नहीं है, लेकिन इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो होम रिमेडी यहाँ पे आपका डाइट है, complete vegan diet with green leafy vegetables and all type of fruits, जो भी मैंने बताया ये इंपॉर्टेंट आपको देना है। इसके साथ आपको अच्छा कोई Homeopathy डॉक्टर से कंसल्ट करना है जो इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड हो, उसके पास से एक्सपीरियंस्ड हो काफ़ी, उसके पास जाके आपका पूरा ही केस हिस्ट्री लिया जाएगा, Homeopathy केस टेकिंग हम लोग जिसको बोलते हैं। केस टेकिंग करने के बाद आपको proper anti miasmatic homeopathic medicine आपको यूज किया जाएगा, जिसमें अक्सर Macular Degeneration के केसेस में हम लोग फॉस्फोरस यूज करते हैं, सल्फर यूज करते हैं, ट्यूबरकुलिनम यूज करते हैं, ऑराममेट यूज करते हैं, मेडोरिनम यूज करते हैं, एसिड फॉस यूज करते हैं, कैली आयोड यूज कर सक, कर, करते हैं। ऐसे बहुत सारे मेडिसिन हम लोग अक्सर यूज करते हैं। इसमें आपका लगभग पेशेंट जो है बहुत हद तक, जो मैंने पहले ही वीडियो में बताया है स्कोप ऑफ Homeopathy में, हम लोग पेशेंट को अच्छा रख सकते हैं, उसका डिजेनरेटिव प्रोसीड्योर हम लोग स्लो कर देते हैं, कॉम्प्लिकेशंस को मिनिमाइज कर देते हैं विदाउट एनी साइड इफेक्ट। अगर कुछ अच्छा लगे इस वीडियो में तो इस वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड सर्कल में मत भूलिएगा दोस्तों। और अगर आप चैनल में नए हैं, वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब का बटन जो है बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।